नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूँ अपने सभी प्रिय दर्शकों का। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे, प्रसन्न होंगे। आप सभी की दीपावली बहुत बढ़िया बीती होगी। अब आने वाला जो महीना है इसके बारे में भी जानना बहुत आवश्यक है। तो जानते हैं नवंबर का पहला सप्ताह आपके लिए कैसा बीतेगा। नवंबर की पहले सप्ताह की यानी पहले सात दिन की संपूर्ण जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ। ये जानकारी एक तारीख से लेकर सात तारीख के मध्य की होगी। और ग्रह सितारों की चाल क्या होगी, ग्रह सितारे कैसे आपको परिणाम देने वाले हैं, ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगा और आप आने वाले अपने सात दिनों को बेहतर तरीके से समझ जाएंगे। तो आइए शुरू शुभारंभ करते हैं राशिफल का, साप्ताहिक राशिफल का। और आप लोगों के लिए जो उपाय वगैरह होंगे वो वीडियो के अंत में होंगे, तो पहले अपना राशिफल सुन लीजिएगा, फिर उपाय वगैरह भी जान लीजिएगा। और आप लोग का जन्मदिन है, शादी की सालगिरह है, तो ढेरों ढेरों शुभकामनाएं। चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलिए और जीवन में आप लोग सुखी रहें, ऐसा हमारी शुभकामनाएं हैं। आइए शुरुआत करते हैं आपकी राशि से। अब हम बात करेंगे कर्क राशि की। सप्ताह के आरंभ में आपको वैवाहिक जीवन में उत्साह और आनंद उच्च स्तर का होगा, खुशियां बेहतर होंगी, आपको अच्छे अवसरों की तलाश होगी, आप कार्यों को बेहतर करने के लिए खूब प्रयास करेंगे, महिलाओं का साथ और सहयोग आपको मिलेगा, आपके जीवन साथी से आपके रिश्ते बेहतर होंगे, आप लोग एक दूसरे को बेहतर तरीके से समझेंगे। सप्ताह के मध्य में सेहत में कमी होने के संकेत मिल रहे हैं, इसके कारण आप में कार्यकुशलता और आत्मविश्वास थोड़ा कम हो जाएगा। आप आपकी कार्यकुशलता और आत्मविश्वास को बनाए रखने के लिए आपको योग प्राणायाम करना चाहिए। आपकी सफलता के मार्ग में आ रही बाधाएं थोड़ी सी बढ़ सकती है। कार्यों में अनावश्यक बाधाएं भी आपको परेशान कर सकती हैं। और आप, मैं आपको ये सलाह दूंगा कि सप्ताह का अंतिम भाग भाग्य, पिता और गुरु का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए अच्छा है, किसी भी पर्यटन स्थल पर जाने के लिए अच्छा है। और छात्र वर्ग जो है, पढ़ाई लिखाई करने वाले जो बच्चे हैं, वो लोग भी किसी अच्छे टीचर से या किसी बहुत अच्छे स्कूल में एडमिशन लेकर अपनी पढ़ाई लिखाई को आगे बढ़ाएंगे। योजनाबद्ध तरीके से आप लोग के काम बनते चले जाएंगे। अब बात करते हैं आने वाली तारीखों की। एक नवंबर 2022 की बात करें तो आज का दिन जीवन साथी का साथ और सहयोग प्राप्त करने के लिए बहुत ही उत्तम रहेगा। निश्चित रूप से आप एक दूसरे के करीब होंगे। आज आप थोड़ा सा रोमांटिक मूड में भी हो सकते हैं। आज आपके लिए दिन अनुकूल रहेगा। व्यापारियों का व्यापार चलेगा, साझेदारी से व्यापार बहुत अच्छा नहीं चलेगा, लेकिन फिर भी आप उन्नति प्राप्त करेंगे। समय अच्छा है, जमा पूंजी लगाइए और पैसा कमाइए।
आपका स्वास्थ्य सामान्य से बेहतर रहेगा और आपके लिए थोड़ा सा बस यही है कि सुबह उठकर एक्सरसाइज वगैरह करिए तो इससे आपका शरीर चुस्त दुरुस्त बना रहेगा। किसी महिला को ना सताएं। ऑफिस के कार्य क्षेत्र में आपको बहुत बढ़िया तरक्की मिलने वाली है आज के दिन। अब हम बात करते हैं दो नवंबर की। अविवाहित लोगों को विवाह के प्रस्ताव प्राप्त होंगे, प्रेमी प्रेमिका को मिलने का अवसर प्राप्त होगा, खाओ पियो ऐश करो वाला हिसाब किताब होगा, साझेदारी या व्यापारिक प्रस्ताव की प्राप्ति होगी, कोर्ट कचहरी के मामले में शुभ परिणाम प्राप्त होंगे, जीवन साथी से संबंध आपके बहुत बेहतर रहेंगे। आप आप ससुराल पक्ष के लिए भी कुछ ना कुछ खरीदारी कर सकते हैं और उनकी भी कुछ आर्थिक मदद मदद भी कर सकते हैं। और आप समझिए आपके बच्चे अब बहुत अच्छा करने वाले हैं, विद्यार्थियों की बढ़िया पढ़ाई लिखाई हो जाती है तो आधी चिंता समाप्त हो जाती है। तो बच्चे पढ़ाई लिखाई बहुत अच्छी तरीके से करेंगे, माता पिता की चिंता को समाप्त करेंगे और आपके बहुत सारे प्रयास हैं जो सफलता के बहुत करीब है। थोड़ी थोड़ी कोशिश करके आप जल्द सफल बन जाएंगे और स्वास्थ्य को अच्छा कर लेंगे। तीन नवंबर की बात करें तो वाहन चलाते समय सावधानी रखिएगा, सड़क पर चलते समय सावधानी रखिए, धन का निवेश करते समय सावधानी रखिए। आज का दिन शुभ नहीं है। जीवन साथी से तालमेल बनाए रखिए। कुछ अनावश्यक तनाव हो सकता है, अनावश्यक वाद विवाद से बचे। किसी अशुभ समाचार के मिलने से निराशा हो सकती है। प्रेम संबंध में आज का दिन सामान्य रहेगा। अब बात करेंगे चार नवंबर 2022 की। आज थोड़ा सा उदास महसूस कर सकते हैं, काम में रुकावटें आएंगी, गाड़ी वाहन ठीक प्रकार से चलाइएगा, धन का निवेश सोच समझ कर करिएगा, किसी को पैसा उधार मत दीजिएगा। जीवन साथी से वैचारिक मतभेद हो सकते हैं। आज प्रेम संबंध में भी अशुभ रहेगा। आपकी टांग में दर्द हो सकता है, थोड़ा सा शरीर आज आप लोगों का साथ ना दे। और अब आते हैं पाँच नवंबर दो हज़ार तेईस बाईस पर, तो आपके दिन शुभ रहेगा। आप अपनी उम्मीद से अधिक धन कमाएंगे, आपको भाग्य का पूरा साथ भी प्राप्त होगा। आप आपका जो जीवन है वो बहुत अच्छी तरीके से चलने वाला है। आपके समाज में मान सम्मान बढ़ेंगे, कॉन्टैक्ट बढ़ेंगे, लोगों से ग्राहकी बढ़ेगी और आपको कोई पुरस्कार भी मिल सकता है, सम्मान भी मिल सकता है कि आप लोग और तरक्की करें। वो जो पुरस्कार या सम्मान मिलेगा वो आपके आत्मविश्वास को और ऊंचा कर देगा। कुछ मानसिक परेशानियां होंगी लेकिन आप उन पर विजय प्राप्त कर लेंगे। खेल कूद में भी आप आगे रहेंगे, अच्छा स्थान लेकर आएंगे। सरकारी नौकरी हो या प्राइवेट नौकरी हो, कुछ ना कुछ बढ़िया होने वाला है। छह नवंबर की बात करें तो आप किसी धार्मिक गतिविधि में जा सकते हैं। आपके हृदय में प्रसन्नता उत्साह बना रहेगा, पढ़ाई लिखाई अच्छी रहेगी। आप किसी को गिफ्ट दे सकते हैं। आज आप अपने जीवन साथी के नाम पर संपत्ति प्राप्त कर सकते हैं। सामान्य से सामान्य छोटे से छोटा काम भी आज आपका बनता हुआ नजर आ रहा है और व्यापारियों को नया व्यवसाय शुरू करने के लिए आज का दिन बहुत ही अच्छा रहेगा। अब बात करेंगे सात नवंबर की। आपको आपके अधिकारियों से मान सम्मान की प्राप्ति होगी। व्यापारी वर्ग अपने व्यापार में निरंतर विस्तार करेंगे। विद्यार्थी अध्ययन में बेहतर नहीं कर पाएंगे, बच्चों की पढ़ाई लिखाई ठीक नहीं है।
आपका जीवन साथी आपसे प्रसन्नचित रहेगा, आप अपने बच्चों के व्यवहार से प्रसन्न नहीं रहेंगे तो आपके बच्चों की सेहत पर बुरा असर पड़ेगा। आप अपने बच्चों की गलतियों को सुधारने का उन्हें रास्ता दिखाएं, आपको आमदनी के भी नए रास्ते आते हुए दिखाई पड़ जाएंगे। तो कुल मिलाकर ये था आपका राशिफल। और अब बात करते हैं आने वाले उपायों की। आप लोगों ने जान लिया अपना राशिफल, समझ लिया राशिफल एक तारीख से सात तारीख के मध्य क्या कैसे बीतेगा, ये सब कुछ आपको जानकारी मिल गई। अब उपाय की बात करते हैं। देखिए, साधारण और सिंपल उपाय पर चलते हैं जो हर व्यक्ति कर सके। तो हनुमान चालीसा पढ़िए और ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करिए। दो मंत्रों का जाप करिए, आपके लिए कोई दिक्कत नहीं होगी। और हनुमान चालीसा सुबह शाम पढ़ लीजिए। इसके अलावा अगर आप कुछ एक्स्ट्रा करना चाहते हैं तो हर शुक्रवार को आप क्या करिए, माँ लक्ष्मी जी को मखानों का या खीर का भोग लगाइए या मखाने वाली खीर बनाइए और उसमें थोड़ा सा केसर डाल दीजिए। ऐसा करने से भी आपको धन की प्राप्ति होती रहेगी। और माँ लक्ष्मी के मंत्रों का जाप या कोई आरती और साथ में भगवान विष्णु को भी प्रसन्न कर लीजिए, आरती कर लीजिए या फिर उनके मंत्रों का जाप कर लीजिए। आपका समा बिल्कुल एकदम ऐसे हो जाएगा जैसे जैसा आप चाहते हैं, बढ़िया। इतना काम करना है। इसके अलावा आप अपने काम ईमानदारी से करिए, जो भी आप नौकरी व्यापार करते हैं, पढ़ाई करते हैं। और इसके अलावा बहुत ज़्यादा पूजा पाठ करने की आवश्यकता नहीं है। जब भी घर से बाहर निकलें, घर के आसपास जो कोई धर्म स्थान हो, मंदिर हो, गुरुद्वारा हो, चर्च हो, वहाँ पर नमस्कार करते हुए जाइएगा। अपने धर्म के पक्के रहिए, धर्म विरोधी मत बनिए और ईश्वर में सच्ची आस्था रखिए। यही आपकी सबसे बड़ी पूजा है। और अपने घर में बड़े छोटों का मान सम्मान करिए, ये आपको करना है। बाकी अगर आप चाहते हैं कि साल 2023 आपका आ, कैसा बीतने वाला है, क्या उसमें शुभ अशुभ होने वाला है, उसकी आप जन्म कुंडली बनवा सकते हैं। आप आप मुझसे बात कर सकते हैं, मैं आपको बताऊंगा कि आपका आने वाला साल कैसा होगा और आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, इसकी संपूर्ण जानकारी मैं दूंगा अगर आप अपनी अपॉइंटमेंट बुक कराते हैं दिए गए नंबरों पर बात करके। तो आप लोगों के लिए ये वक्त भी खूबसूरत रहे और आने वाला वक्त भी खूबसूरत रहे, इसी मंगल कामना के साथ नमस्कार।